मैं नजबीक से दिखाता हूँ यह अच्छी क्वाल्टी का चावल है और सब्जी भी बहुत अच्छी क्वाल्टी का दिख रहा है यहां पर सब्जी चावल रोटी गोड हलुआ अच्छा सब दिया जाता है नौ से लेके साम आट बजे तक कंटीनूस बंद लिए सुभा तो हेलो फेंड वेल्कम बैक तो अच्छी को आगर थे खेर मगदम है एक और बढ़िया सब व्लॉग लेगर प्रेंट फाइनली ना जैसा कि आप पता है इसलिए आप व्लॉग कहां से तेखे थे थे युद्याद दाहम के रेले शेंसे में बाहर एक अच्छे रोमेटरी हो होटल का मैं अभी तो मैं दो थीन और वीडियो दोंगा होटल का अभी पट्जेंड में आपको जनकारी दे रहा हूँ ना अगर आप आयुद्या धाम आते हैं ना राम दर्शन को तो यहां को खाने पीने की टेंसर नहीं है आप यहां पर देख रहे हैं इस तकिये का बहु और आप बता दूब कि आप इडली भी खा सकते हैं और चावल के साथ तो मैंने बताया ही सब्जी वगरा मिल रहा है छोले का भी है आलू का भी है तो यहां पर बहुत से उधर भी लगा हुआ है इडली का और इधर भी लाइन से आप देख रहे हैं पूरा मतलब के थोड़ यह क्वाल्टी का चावल है और चले आलू की सब्जी है मैं चलता हूँ बाहर निकलता हूँ और आपको दिखाता हूँ तो लेखिए मैं नस्दीक से दिखाता हूँ यह अच्छी क्वाल्टी का चावल है और सब्जी भी बहुत अच्छी क्वाल्टी का दिख रहा है तो इ आपको बहुत अच्छा मिल जाता है बहुत सारे लोग खाते हैं चोटे बरे सब यह तो भी एक जगा का है अब यह आगे हम लोग जैसे भी जाएंगे ना हनुमान गड़ी के पास राम मंदिर के पास तो इस टॉल लाइन से मदलब कि आपको यहां का लंगर टैफ्रा खाने का मिलता रहेगा बस खाने पीनिया कोई दिक्कत नहीं है बहुत सा जो हलका फिर का लाइन लगना पड़ता ह है तो इस तरिके से अयोद्या धाम में आपको खाने पीनिया की दिक्कत नहीं होने वाला है तो चलिए खिर से मैं अभी बैक तू बैक अभी और भी सस्ते होटल का ब्लॉग दूगा और यहां भी वायन को शेड़े भी हैं आप वहाँ भी रूख सकते हैं तो हमारा साथ करने रहिए चैनल को तक सब्सक्राइब नहीं किया नों सब्सक्राइब कर लिजे कि आपको भाइस नहीं वीडियो लाके रहता है तो तो यह फिर में नेट लोग में तिल देन बाइ